दोस्तों नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू आपके YouTube channel M97 study में आपका फिर से स्वागत है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, bihar board की तरफ से बहुत ही बड़ा फैसला ले लिया गया है कि बहुत सारे स्टूडेंट बेसब्री से इंतजार कर रहे थे कि सर हमने 15 में एग्जाम दिए थे और 16 में फेल कर गए हैं, लेकिन क्या करें अब, उसके लिए क्या करना होगा। तो दोस्तों घबराने की कोई बात नहीं, क्योंकि bihar board की तरफ से जो फैसला लिया गया है कि 2014 में जितने सारे स्टूडेंट 2014 से लेकर के 2020 तक जितने सारे स्टूडेंट matric में फेल हुए हैं वो टोटल 2021 के फाइनल बोर्ड में एग्जाम में भाग ले सकते हैं। तो आइए दोस्तों, पूरी जानकारी आपको इस video के अंदर मिलने वाली है कि क्या-क्या प्रोसेस आपको लगेगा। उसके लिए video को शुरू से लेकर अंत तक बने रहना होगा, तभी जाकर के पूरी जानकारी अच्छी तरह से मिलने वाला है। साथ ही साथ आप सभी को बता दें कि ऐसा ही लेटेस्ट अपडेट चाहते हैं तो दोस्तों इस चैनल पर बने रहना होगा। उससे पहले आप सभी को बता दें, इस चैनल पर पहली बार जुड़े तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। तो आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप सभी देख रहे हैं matric परीक्षा 2021 पुराने रजिस्ट्रेशन पर भी भरा जाएगा फॉर्म। तो दोस्तों बोर्ड द्वारा पहला बार इतिहास रचा जा रहा है कि जो पुराने रजिस्ट्रेशन हुआ है जिन भी स्टूडेंट को, उन्हें फॉर्म भर करके आप एग्जाम दे सकते हैं matric का एग्जाम। दोस्तों आप सभी को बता दें कि 2014 से फेल छात्र भी परीक्षा के लिए कर सकते हैं आवेदन। दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट भी कर रहे थे कि सर 2019 में जो हमने रजिस्ट्रेशन करवाए थे उस अनुसार पर हम 2021 में परीक्षा दे पाएंगे अथवा नहीं matric का। तो दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि यह कन्फ्यूजन दूर हो गया है। आप रजिस्ट्रेशन अगर करवा लिए हैं पहले तो फॉर्म भर सकते हैं 2021 Board Exam के लिए। तो दोस्तों बेहतर जानकारी के लिए आपको video को लाइक करना होगा। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें bihar board की तरफ से इंटर वार्षिक परीक्षा 2021 का फॉर्म जारी। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने matric और इंटर परीक्षा 2021 में फॉर्म भरने की तिथि जारी कर दी है। इसमें 2014 से फेल स्टूडेंट भी 2021 में matric परीक्षा दे सकते हैं। और बताया गया है परीक्षा में 2014, 2015, 2016, 2017, 2018 और हुआ 2019 तक के पंजीकृत वैसे पूर्ववर्ती अनु अनुत्तीर्ण स्टूडेंट जो matric परीक्षा में 2021 में सभी विषयों की परीक्षा में सम्मिलित होना चाहते हैं। जी हाँ दोस्तों, उन सभी स्टूडेंट के लिए भी मौका दे दिया गया है जो किसी कारणवश फेल हो गए थे और कोई कारणवश एक साल दो साल में नहीं मतलब परीक्षा नहीं दे पाए थे और वो चाहते हैं कि हम 2021 का फाइनल Board Exam दे पाएँ, तो उनके लिए फॉर्म भरा जा रहा है। और बता दिया गया है कि जो पुराना रजिस्ट्रेशन आपका हुआ था उसी रजिस्ट्रेशन पे आपका न्यू फॉर्म भरा जा रहा है 2021 का एग्जाम में। जी हाँ दोस्तों, और बताया गया है उनके पूर्व के पंजीयन के आधार पर ही matric परीक्षा 2021 का फॉर्म भरा जाएगा। जी हाँ दोस्तों, यह भी बताया गया कि जो आपने पहला बार रजिस्ट्रेशन करवाया था उसी पंजीयन आधार पर आपका फॉर्म भरा जाएगा। विद्यालय प्रधान द्वारा इसका आवेदन ऑनलाइन भरा जाएगा। इसके ऑनलाइन फॉर्म में एक्स स्टूडेंट का ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। जी हाँ दोस्तों, इसका जो ऑप्शन रहेगा आपका एक्स स्टूडेंट का ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। आप सभी को बता दें दोस्तों कि बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है दोस्तों कि बेसब्री से इंतजार कर रहे थे बहुत सारे स्टूडेंट कि सर हमने कोई कारणवश 14 में हम रजिस्ट्रेशन करवाए थे और 15 में मेरा रिजल्ट फेल कर दिया गया था और हमने एग्ज़ाम नहीं दिए थे, तो अब हमें क्या करना होगा। तो दोस्तों घबराने की कोई बात नहीं है, आपके लिए ऑप्शन जारी कर दिया गया है bihar board अध्यक्ष आनंद किशोर के द्वारा। वैसे में आप फॉर्म भर सकते हैं और 2021 का बोर्ड फाइनल एग्जाम दे सकते हैं। लेकिन बताया गया है दोस्तों, matric परीक्षा 2020 में सफल स्टूडेंट 2021 के वार्षिक परीक्षा में बेटरमेंट कोटि के रूप में सम्मिलित हो सकते हैं। एक या सभी विषयों में बेटरमेंट के लिए परीक्षा दे सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, और बता देते हैं इंटर का परीक्षा फॉर्म जारी, यानी कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने मंगलवार को इंटरमीडिएट 2021 के लिए परीक्षा फॉर्म जारी कर दिया गया है। इंटर के लिए परीक्षा फॉर्म 19 से 28 अगस्त तक ऑनलाइन भरा जाएगा। शिक्षण संस्थानों के प्रधान फॉर्म को वेबसाइट से डाउनलोड कर स्टूडेंट को देंगे। इसके बाद स्टूडेंट फॉर्म को भरकर स्कूल में जमा करेंगे। जी हाँ दोस्तों, आपका जो फॉर्म है वो ऑनलाइन के थ्रू भरा जाएगा, उसके बाद आपको ऑफलाइन के माध्यम से कॉलेज में जाकर के जमा करना होगा। जी हाँ दोस्तों, और बताया गया है कि आप सभी को कि जितने सारे स्टूडेंट 2014 से लेकर के 2020 तक स्टूडेंट फॉर्म नहीं भरे हैं, उन्हें पुराने रजिस्ट्रेशन के हिसाब से 2021 में फाइनल एग्जाम देने का अनुमति दे दिया है। तो आशा करते हैं दोस्तों कि पूरी जानकारी आपको इस video के अंदर मिल गया होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। और साथ ही साथ आप सभी को बता दें कि अगर ऐसा ही लेटेस्ट आपको न्यूज़ चाहिए तो आपको इस चैनल पर बने रहना होगा। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you दोस्तों।